You are not shortlisted for document verification का क्या मतलब होता है, ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। जब भी आप किसी जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो आपके अलग अलग राउंड्स होते हैं और जब फाइनल राउंड के बाद आपका डॉक्यूमेंट verification होता है, यानी कि आपके डॉक्यूमेंट्स चेक किए जाते हैं कि आपके डॉक्यूमेंट जो आपने बताया है वैसे हैं या नहीं हैं, या ओरिजिनल हैं या नहीं हैं, तो उसी के लिए जब किसी का सिलेक्शन नहीं होता है तो उसके लिए कहा जाता है कि you are not shortlisted for document verification, यानी कि डॉक्यूमेंट verification के लिए आपको सेलेक्ट नहीं किया गया है, यानी कि आपको डॉक्यूमेंट verification कराने की ज़रूरत नहीं क्योंकि आपको सेलेक्ट नहीं किया गया है। तो इसके बारे में और डिटेल से पढ़ना चाहें तो आपकी स्क्रीन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।